अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपको राइस की रोटी बताने वाले हैं फ्रेंड्स। तो चलिए देख लेते हैं हम फटाफट राइस की रोटी कैसे बनाने वाले हैं। हम हमेशा इसी तरह से फटाफट बना लेते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पर आप देख लीजिए, गैस के ऊपर रख दिया हमने पतीला। पतीले में हम जिस बाउल से हमें आटा लेना है उसी बाउल से हमें पानी लेना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। इसके पहले भी हमने वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है, लेकिन हम आगे आपको और एक वीडियो बताने वाले हैं इसका कॉम्बिनेशन किसके साथ में अच्छा जाता है, तो बने रहिएगा वीडियो के साथ। तो नमक ऐड किया हमने यहाँ पर टेस्ट के हिसाब से, अगर आपको पसंद हो तो कर लीजिए, नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं है। हमारे यहाँ पर बिना नमक की रोटी नहीं खाई जाती, इसके लिए हम नमक ऐड करते ही है। तो पानी में बॉयल आ चुका है, तो उसी बाउल से हमने यहाँ पर आटा लिया है। एक कटो एक बाउल मतलब आटा है और एक बाउल ही पानी है। मतलब आप कटोरी ले रहे हो तो एक कटोरी ले लीजिए आटा, एक कटोरी ले लीजिए पानी। मेजरमेंट सेम ही होना चाहिए। देख सकते हो आप, गैस हमने बंद कर दिया है और फटाफट से इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें लम्स बिल्कुल नहीं होने देना है, गुठलियाँ बिल्कुल भी मत होने दीजिए आप। फटाफट हाथ को चला लीजिए, गैस देख लीजिए बंद है और गैस को फटाफट बंद करना है हमें, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है। दो मिनट बस इसको इस तरह से, मतलब गैस चालू रहेगा ना, दो मिनट ही आप उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दो मिनट के बाद आप गैस बंद कर दीजिए। तो अच्छे से इसको मिक्स करना है हमें और गर्म पानी के अंदर। तो देख रहे हो ना आप कितने अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है। अभी हम बड़े से बर्तन में से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने बड़े से बर्तन में निकाल लिया है और गर्मा गर्म इसको इकट्ठा कर लेंगे। थोड़ा सा हाथ पे ठंडा पानी लगाएंगे, क्योंकि हाथ पे चटके भी लगने लग जाते हैं, क्योंकि गर्म बहुत होता है ना फ्रेंड्स, इसके लिए ठंडे पानी में हाथ डिप कर लीजिए। पानी नहीं डालना है हमें, सिर्फ हाथ पानी में हाथ डिप करना है, क्योंकि हाथ पे चटके नहीं लगना चाहिए ना, गर्म होता है ना, इसके लिए। तो हाथ डिप कर लीजिए ठंडे पानी में और इसको अच्छा इकट्ठा कर लीजिए, चिकना कर लीजिए मल मल कर। पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है, इस बात का आप ध्यान रखिए। और एकदम चिकना आटा ठंडे पानी में हाथ डिप कर लीजिए अगर आपको गर्म लग रहा हो तो। और ये देख लीजिए इस तरह से हमने इसे चिकना कर लिया। अभी हम इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। तो आपको पतली रोटी बनाना है या मोटी बनाना है आपके ऊपर है फ्रेंड्स, आपको जैसे भी मतलब बनाना हो आप आपके हिसाब से इस तरह से पेड़ा बना सकते हो। तो हम मीडियम ही बना रहे, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली, मीडियम ही रहेगी। तो इस तरह से हम मीडियम ही इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। ये देख लीजिए आप, इस तरह से छोटे छोटे पेड़े ले लीजिए आप और उसको इस तरह से थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए। थोड़ा सा हाथ पे पानी भी लगा सकते हो आप। तो इस तरह से पेड़े सभी बनाकर रख दोगे ना तो बार बार हमें ये टेंशन नहीं रहेगा और सेम हमारी आ, सभी रोटी बन जाएगी। तो पेड़े तैयार हो चुके हैं, हमने ड्राई आटा भी ले लिया राइस का और यहाँ पर हम उसको बेल रहे हैं। फटाफट बेल जाती है फ्रेंड्स, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और थोड़ा सा ऊपर भी आप आटा डाल सकते हो, क्योंकि चिपकने लग जाता है ना बेलन के ऊपर, तो ऊपर भी डाल दीजिए आटा, नीचे भी डाल दीजिए। फटाफट बेल लीजिए, तवे के ऊपर डाल दीजिए।
तवा बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो तवा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है, तो हमने डाल दिया है, पानी भी लगा दिया है। कुछ ही सेकंड के बाद हमने इसकी साइड को भी चेंज कर लिया है और ये पीछे साइड भी कुछ सेकंड के बाद अच्छे से हो चुकी थी, तो हमने फटाफट से इसको फुला लिया है। आप देख सकते हो।
ज़्यादा वक्त नहीं लगता है इसमें, फटाफट ये हो जाती है फ्रेंड्स। मीडियम और फुल फ्लेम पर ही आपको करना है और फुल फ्लेम पर ही ये फूलेगी, मीडियम फ्लेम पर आप उसको मतलब सेक सकते हो दोनों साइड से। तो ये देख लीजिए कितनी ज़बरदस्त और कितनी फूली फूली हमारी रोटी बनकर तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से हम सभी रोटियां बनाकर तैयार कर लेंगे, फटाफट बेलते जाएंगे, तवे के ऊपर डालेंगे, उसके ऊपर पानी लगाएंगे, कुछ सेकंड के बाद उसकी साइड को चेंज कर लेंगे और कुछ ही सेकंड के बाद दूसरी साइड चेंज कर लेंगे, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना होता है, थोड़े बहुत स्पॉट नज़र आएगी आपको तो बस उतना ही करना है, क्योंकि कच्ची बिल्कुल भी नहीं रहती है। इस बात का आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। ये देख लीजिए कुछ ही सेकंड के बाद हमने इसे पलट दिया, इसी तरह की वाइट वाइट होती है। ये देख लीजिए सभी रोटियां बनाकर हमने तैयार कर ली है। कितनी मज़ेदार और कितनी फुली फुली और वाइट वाइट आपको नज़र आ रही होगी फ्रेंड्स। इसका कॉम्बिनेशन ये भुने मटन के साथ में बहुत बेहतरीन, बहुत ज़बरदस्त लगता है फ्रेंड्स। तो ये रेसिपी आगे आपको देखने मिलेगी, तो ये रेसिपी भी आप देख लीजिए और Chawal Ki Roti और इस तरह से भूना मटन ज़रूर से ट्राई कीजिए। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स, एक बार हमारे बोलने पर ट्राई करके देख लीजिए, मज़ेदार होता है ना फ्रेंड्स, बस आप खाते ही रह जाओगे। ये मटन का गोश्त है, हमने इसको प्याज डालकर धोया है, बड़ी वाली प्याज हमने डाली और इसको अच्छे से धोया है। और यहाँ पर हम नमक ऐड कर रहे हैं टेस्ट के हिसाब से, आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर ऐड किया है, दो चम्मच फुल भरकर हम अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा इसके अंदर ऐड करेंगे धोकर और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो जब भी आप गोश्त धो रहे हो फ्रेंड्स तो प्याज डालकर धोया करें, उसकी जो भी स्मेल होती है ना वो निकल जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो आप प्याज डालकर धोकर देख लीजिएगा। ये हमारा तरीका है, हमारे दादी का, हमारे अम्मी का, हमने उन्हीं से सीखा है। तो कुकर हमने गैस के ऊपर रख दिया था, हमने इसके अंदर दो सीटी लगा दी है। तो दो सीटी में ये इतना टेंडर हुआ है, आप देख सकते हो। और ये मटन का गोश्त है ना, तो ये बहुत जल्दी टेंडर हो जाता है, इसमें ज़्यादा सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं होती फ्रेंड्स। तो इतने अच्छे से ये टेंडर हुआ है, ये देख लीजिए आप। तो इतना ही टेंडर हमें चाहिए। तो यहाँ पर हमने गैस के ऊपर रख दी कढ़ाई, कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे और एक चम्मच फुल भरकर ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ज़्यादा मत लीजिएगा फ्रेंड्स, ये बकरीद का ही गोश्त है, कुर्बानी का, तो उसके अंदर फैट बहुत होता है, चिकना बहुत ज़्यादा होता है, तो इसके लिए ऑयल कम ही लीजिएगा। यहाँ पर जो हमने पेस्ट आपको बताया अभी, तो वो हमने तीन प्याज फ्राई करके ले ली थी और दो टमाटर, इसका हमने फ़ाइन पेस्ट तैयार किया है थोड़ा सा पानी डालकर। तो इस तरह से आप तैयार कर लीजिए ना, तो इसका मसाला बहुत मज़ेदार लगेगा फ्रेंड्स खाने में। तो सभी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और मसाले आप देख लीजिए, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आएगा, इसके लिए हम ऐड कर रहे हैं। बहुत ही कम मसालों के साथ ये रेसिपी हम आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं, बहुत सिंपल तरीके से है फ्रेंड्स, तो ज़रूर से ट्राई करके देख लीजिए आप। तो अच्छे से दो तीन मिनट इसको भून लेते हैं, फिर मिक्सी का जार खंगाल कर इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो ये देख लीजिए, इसमें बहुत सारा पेस्ट लगा हुआ था ना, तो सब जार खंगाल कर इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, मतलब दो तीन चम्मच के करीब। अभी हम इसको भून लेंगे सात आठ मिनट मीडियम फ्लेम पर ढककर भूनेंगे। ऑयल सेपरेट होने तक इसको अच्छे से भूनना है, मसालों का कच्चापन जाने तक। तो इस तरह से ढक देंगे और भून लेंगे, क्योंकि ये उछलने भी लग जाता है फ्रेंड्स।
तो ये देख लीजिए, ढककर हमने इसे बहुत अच्छे से भून लिया है और मटन भी हमारा बहुत अच्छे से गल चुका था, जो हमने आपको बता भी दिया था चेक करके फ्रेंड्स। तो इतना ही हमें चाहिए था, फिर भी आपको और भी चाहिए तो आप और भी इसको टेंडर कर सकते हो, गला सकते हो। तो बहुत ही अच्छे से मसाला भून चुका है। मसाले के अंदर हमने ये टेंडर हुआ गोश्त ऐड किया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है, आप देख सकते हो। और उसके अंदर कितना चिकना आपको नज़र आ रहा होगा ना, उसकी जो फैट होती है ना, चर्बी, उसका निकलता है फ्रेंड। तो इसके लिए ऑयल आप कम ही ऐड कीजिएगा। तो तीन से चार मिनट और भी हमने इसे पकने दिया अच्छे से मिक्स करने के बाद। और आप देख सकते हो हम आपको इसका मसाला बता रहे हैं फ्रेंड्स। आप इसको पराठा, चपाती, राइस किसी के भी साथ में खा सकते हो। जो हमने प्याज फ्राई करके ली थी ना और टमाटर जो उसका पेस्ट तैयार करके लिया था ना फ्रेंड्स, तो इसके लिए लिया था। इसका मसाला है ना बहुत मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स, इतना मज़ेदार कि बस आप खाते ही रह जाओगे। और उसके अंदर का जब गोश्त खाओगे ना आप, तो उसका टेस्ट तो दुगना ही हो जाएगा फ्रेंड्स। इतना मज़ेदार ये भुना गोश्त है ना, एक बार आप ज़रूर से ट्राई करके देख लीजिए। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे और गर्मा गर्म हम इसे सर्व कर लेंगे। तो हमारे तरीके से एक बार इस तरह से भुना गोश्त ज़रूर से ट्राई करके देख लीजिए फ्रेंड्स। जब भी आप इसको ट्राई करोगे हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हरा धनिया डालकर भी बहुत अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है। अभी हम इसको सर्व कर रहे हैं। तो इस तरह से गर्मा गर्म राइस की रोटी के साथ भुना मटन सर्व कीजिए। दोनों भी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइए। जब भी आप इसे ट्राई करोगे हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। राइस की रोटी का कॉम्बिनेशन भुना चिकन के साथ, भुना मटन के साथ बहुत अच्छा जाता है फ्रेंड्स। बोम्बिल की चटनी, झींगे की चटनी उसके साथ भी बहुत अच्छा जाता है। तो बने रहिएगा इसी तरह की मज़ेदार सी वीडियो देखने के लिए। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो आपके फैमिली और फिर में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं हम बहुत जल्द इंशाल्लाह, तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए मेरी फ्रेंड्स। पहली आई गए हो फ्रेंड्स तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।